हेलो फ्रेंज, वेलकम तो आर चैनल, आश्टेग क्या हमारे होम मिनिसर सब जानते हैं टाइगर सिद्धी कही कहन था? अब्दूल कादर सिद्धी की बांगलादेश के राजनीती कहें उन्हें लोकप्री रूप से बंगबीर शीरशक के तहट जाना जाता है उन्होंने मुक्ती बाहिनी के सदसे और बांगलादेश मुक्ती युद्ध के आयोजक के रूप में कारे किया बह पाकिस्तान सेना के खिलाफ तांगेल शेत्र में एक अनुमानित सत्रह हजार की संख्या में गुरिल्ला बल के साथ लड़े सेना को कादरिया बाहिनी कादर की सेना कहा जाता था युद्ध के अंत में 16 दिसंबर 1971 को सिद्धी की सेना ने युद्ध की समापती का संकित देते हुए भारतिय बलों के साथ धाका में प्रवेश किया उन्हें बांगलादेश सरकार द्वारा बीर उत्तों से सम्मानित किया गया था 1999 से वह अपनी खुद की गठित पार्टी क्रिशक श्रमिक जन्ता लीग के नेता के रूप में कारे कर रहे हैं श्रमिक जब तालिबान आगा तो आपको जुरुत है हजारा की ताजिक की अपको जुरुत है भारत में ताके हम स्टिजिक कंट्रॉल कर सके मगर आपके खानून की वज़े से आप उन तमान ताजिक को उस्बेक को तालिबान जब हुकुमत करेगा अफ़गानिस्तान में आपका तो काट चला गया यह आपकी सोंच है यह आपका विज़े मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतना पर ब्लेंडर स्टेटिक सेक्यूरिटी के आइकर्ट के आप लोग करेंगे अफ़गानिस्तान में सिख है मैं जानता हूँ तालिबान के जमाने में हो मिनिस्ता साथ जानते है कि करंटी का पूरा मामला सिखों के पास आज भी उनी के पास है और क्या गारेंटी ले रहे हो मिनिस्ट साथ ना हिंदूस्तान के हिंदों से मतलब है ना पाकिस्तान से मतलब है वो घुसाएगा यहां पर आप कईशा रुकेंगे और क्या आप बताएंगे मैडम के कितने लोग हैं जिन को आप सिटिजन्ची देने जारे नमबर बताईए, स्टेट बाइज बताईए कहो कह रहे है, मड़म, और एक बार, ये खानून जो बनाया जा रहा है इसलिए बनाया जा रहा है कि दुवारा पाकिशन हो ये खानून तो हिटलर के खानून से ही बत्तर है उस खानून से ही बत्तर है, कहां लाकर छोड़ दिया भारत को आप अगर आपने संवीधान परोग किया था, हम मुसल्मानों का गुना क्या है कि हम मुसल्मान हैं, मुझे पाकिस्तान समक लीजिए, अगवानिस्तान समक लीजिए मगर इसलाम के तालुख से, मुसल्मानों के तालुख से, इस एहमान को सोचना पड़ेगा आप जो मेसेश दे रहें आपकी वज़े से पॉलिटिकल माजलाइशन हो गया मुसल्मानों का आप तर उनको दवा रहें, उनके सीने पर फैर रखकर आप कह रहें कि अपको इस मुल्क का बाइज़ा शेरी ने वज़े तो सेकलस बनाया जाएगा इसलिए मैं कह रहा हूँ मैडम, कि ये और एक पार्टिशन होने जा रहा है मैडम मुझे गम इस बाइज़ा है कि आइस हकूमत को जिसने सम्विधान पर ओत लिया आज इसलाम से मुसल्मानों से इतनी नफरत, क्यों आखिर क्या है हम इंसान है, इस मुल्क के बाइज़ा शेरी है आखिर इस नफरत का इस डिस्क्रिमनेशन की वज़े क्या है आए आप में जो मैं आपके सामें रखना चाहूंगा कि पियो के, सर पियो के, होमिनसे साब अब ये क्यों भूल जाते है कि वन थर्ड एरिया हिंदुस्तान का चीन में है आप दर रहे हैं क्योंकि कल अकर दलायलामा मर जाएंगे नया दलायलामा आएगा तो आप उसके लिए रोक रहे हैं कि अक्तिबग के लोगों में मुसल्मान नहीं है क्यों नहीं दरते हैं आप दलायलामा आप इंतजार कर रहे हैं मैडम, यही तुम पुछ रहें, चीन के बारे में क्यों नहीं रखते हैं, क्यों डर रहें चीन से आप, वन थर्ड एरिया चीन, भारत का चीन में है, और खुद हो मिनिस्टर ने कहा तो एक्सराई चीन पर नहीं छोड़ेंगे, आज आप छोड़ दिये, इतना क्यों डरते है चीन से आप, आप मत लीजे किसी को, मैडम, मैं यह क्यों कह रहा हूँ, बता रहा हूँ आप, मैं जानना चाहूँ को हो मिनिस्टर साथ से, कि इस बिल को एनरसी के नजर से देखने की जूरत है, जो आसाम में एनरसी हुआ मैडम, वहाँ पर 19 लाट लोगों के नाम नहीं आ सेक्शन 6A के तहट, जितने बंगाली हिंदू है, उन पर जो मुखत्मा चलेगा, वह अबेट हो जाएगा, और किस पर मुखत्मा चलेगा, फॉर्ट से मिलेंसर मुसल्मानों पर, बताइए हो मिनिस्टर साथ यह डिस्क्रिमेशन नहीं है, आर्टिकल 14 फेल कह होता है, जहा अगर अमिशा साथ का नाम नहीं आएगा, और उन्गी के पार्टी के किसी एक मुसल्मान का नहीं आएगा, तो C.A.B. के जिरे अमिशा का नहीं आएगा, यहिन की साधिश है, के स्टेटलस बनाना मुसल्मानों को, और मैडम मैं इसकी मदम्मत करता हूं, हमारा हाल आप यह करके रख दिहिए हैं कि तूफान में क्षटी में तासुवियत की फिरखा परची के तूफान जाओ कि झाल झाल